नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel धरतीपुत्र पर आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त मेघ सिंह भाटी और इस चैनल पर मैं आपके साथ वर्मी कंपोस्ट, ऑर्गेनिक farming और पशुपालन से जो जुड़े वीडियो होते हैं वो शेयर करता हूं। और आज बात हो रही है पशुपालन की। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं कोई आपको कोई खास जानकारी नहीं देने वाला हूं, बल्कि हमारा जो पशुओं का जो फार्म है उसका एक छोटा सा आपको टूर ही करवा रहे हैं, ये आप मान सकते हैं। दरअसल दोस्तों, होता यह है कि हम कोई भी पशुओं के लिए फार्म तो शुरू कर देते हैं, गाय लेके आते हैं, लेकिन हम उनकी पूरी सुविधाओं का अगर ख्याल नहीं रखेंगे तो हमें अच्छे से दूध नहीं मिलेगा और ना ही हम सफल हो पाएंगे। तो इसलिए ज़रूरी है कि डेयरी फार्म में पशुओं के लिए हर प्रकार की सुविधा बनी हो, उन्हें कोई भी असुविधा ना हो। तो हमारे पशुओं को हो रही थी एक असुविधा और उसको हमने कैसे दूर किया ये हम आपको यहाँ पर दिखाने जा रहे हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमारा जो पशुओं का जो शेड है उसके नीचे का जो फर्श है वो है कच्चा, और कच्चा फर्श तो है लेकिन इसमें बहुत सारे कंकड़ पत्थर है, क्योंकि ये जगह काफ़ी पथरीली थी। हालांकि हमने इस जगह को साफ किया था, लेकिन जो पशुओं के खुर होते हैं उससे फिर से पत्थर निकल आए हैं। तो पशुओं के लिए काफ़ी असुविधा हो रही थी कि वो जब यहाँ पर ठीक से बैठते नहीं थे, क्योंकि अगर वो बैठते तो उनको काफ़ी पत्थर चुभते थे और काफ़ी दिक्कत हो रही थी। तो हमने इसको दूर करने के लिए सबसे पहले मंगवाई है एक बजरी की ट्रॉली। ट्रैक्टर से एक ट्रॉली लेके वो लोग आए हैं और यहाँ पर आप मान सकते हैं कि यहाँ लगभग हज़ार रुपये का अपन को खर्च पड़ा है। छः सौ सात सौ रुपये ट्रैक्टर के लग गए हैं और किराया और तीन सौ रुपये अब जो बजरी भरने वाले थे वो। लेकिन यहाँ पर बजरी खाली होने के बाद आगे का जो काम है वो हम खुद करेंगे। एक मैं हूँ और एक हमारे साले साहब यहाँ पर आए हैं जो काफ़ी हमारी हेल्प कर रहे हैं। तो हम अब जो आप देख रहे हैं कि ये कंकड़ पत्थर वाली जो सारी जगह है इसको पूरा आ, मिट्टी से कवर कर देंगे, धूल से, ताकि गाय यहाँ पर आसानी से बैठ सके। तो चलिए हमारे काम पे लग जाते हैं और जल्दी से इस जगह को हम इसका कायाकल्प कर देते हैं। तो दोस्तों, अब वो लगभग हमने जो गायों के बैठने की जो सारी जगह थी वहाँ पर आ, मिट्टी का हमने पूरा एक कवर चढ़ा दिया है। काफ़ी ज़्यादा मात्रा में हमने मिट्टी डाली है ताकि गाय आसानी से यहाँ पर बैठ सके। और अब गायों को काफ़ी यहाँ पर सुविधा रहेगी और जल्द ही हम यहाँ पर पूरा शेड के आगे भी जो खाली जगह बची हुई है वो सारी जगह पर मिट्टी डाल देंगे ताकि पशु आराम आराम से घूम सके, बैठ सके। और आपसे भी मैं यही कहूँगा कि अगर आप डेयरी फार्म में आ रहे हैं, कर रहे हैं, तो थोड़ी सुविधाओं का पूरा पशुओं के ख्याल रखें ताकि आपको बेहतर परिणाम मिल सके। तो इस वीडियो को यहीं पर विराम देंगे और आगे के वीडियोस में बहुत सारी जानकारी लेके आने वाले हैं और हमारे फार्म में हम कितना ग्रोथ कर पाते हैं वो भी आपको दिखाने वाले हैं। तो हमसे जुड़े रहिएगा। फिलहाल इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। धन्यवाद।